दोस्तों आज कीया वीडियो हम बताएंगे कि किस तरह के से फेस्बुक पर से फोटो डिलेट करते हो अगर आपने कोई फोटो अपलोड कर दिया है उस फोटो का आप डिलेट करना चाहते हैं तो आप यीज ली कर सकते हैं तो चलिए बिना time को वेश्ट की वीडियो के श्टा tag करके photo add कर लिया है तो इस दूसरे का भी photo अप डिलीट करना चाहिए तो कर सकते हैंгор अपना photo तो अपना delete कर ही सकते हैं आप अपना photo delete कर सकते हैं लेकिन दूसरा photo delete करना यह भी बता देता हो तो सामने हम आपको 3. option देखें wanna ठीक है share के नीचे में यहाँ पर दिख रहा है आपको 3.option मैं फिर से बता रहा हूँ आप इस right side में यहाँ पर किलिक किजिए और remove tag पर करके remove कर सकते हैं या फिर hide for profile मतलब वो छीप जाएगा आपके profile पर दिखेगा नहीं वो hide हो जाएगा tag रहेगा अगर आप tag को remove करना चाहिए तो हट ही जाएगा अगर आप hide करना चाहिए तो hide कर सकते हैं तो जो भी आप करना चाहिए वो आप कर लीजिएगा और एक बात और गाईज अगर आप जो भी profile photo set किये थे मतलब कि facebook पर dp लगाए थे वो photo delete नहीं होता है मैं आपको पहल photo है इस photo को मैं delete करना चाहता हूं तो यहाँ पर delete option आजाता है move to trace का option यहाँ पर delete का आइकन दिख रहा है यह 30-80s period में आपका delete हो जाएगा और profile से अभी तुरंत हट जाएगा जैसे आप delete करेंगे तो यह आपका backup file में रहता है आप उसको वापस लाना चाहिए तो वापस ल hide for profile का option मिल जाएगा तो आप यहाँ से hide कर सकते हैं बट यहाँ से delete नहीं कर सकते हैं I hope कि आपका सारा dot clear हो गया होगा कोई भी dot हो facebook के related तो आप हमें comment में पूछ भी सकते हैं यह वीडियो कैसा लगा comment में ज़रूर बताएगा मिलते हैं next वीडियो में thank you so much दो कि मैं यहाँ बार होगा थोळगा — का जज बताएगा